श्री गुरु चर्न सरोज रज निजमन मुकुरु सुधारी बर्न उरघुवर बिमल जसु जो दायक कुफल चारी बुद्धि हीन तनु जानी के सुमिरो पवन कुमार बल बुद्धि विद्या देहु मोही हरहु कलेस बिकार जै हनुमान ग्यान गुन सागर जै कपीशति हूँ लोक उजागर राम दोत यतुलित बलधामा अंजनि पोत्र पवन सुधनामा महाबीर बिक्रम बजरंगी कुमति निवार सुमति के संगी कंचन बरन विराज सुवेशा कानन कुंडल कुंचित के साग हाथ बजर और धजा विराज कांधे मूंज जने उसाज संकर सुवन के सरी नंदन तेज पताप महा जग बंदन विद्यावान गुनियति चातुर रामकाज करिबेको आतुर प्रभुचरित्र सुनि बेको रसिया राम लखन सीता मन बसिया सुश्म रूप धरी सियही दिखावा विकट रूप धरी लंक जरावा भीम रूप धरी असुर सहारे राम चंद्र जी के काज सवारे लाए संजीवन लखन जीयाए श्री रगुवीर अरशी उरलाई रगुपति की नहीं बहुत बढाई तुम मम प्रिय भरत ही समभाई सहस बदन तुम रोजस गावे अस कही श्रीपति कंठ लगावे सन कादिक ब्रम्हा दिमुनीसा नारद सारद सहित अहीसा जम कुवेर दिगपाल जहां थे कभी कोविद कही सके कहां थे तुम उपकार सुग्री वही की नहां राम मिलाय राजपत दीगां तुम्हरो मंत्र विभी शन माना लंकेश्वर भय सब जग जाना जुग सहस्त्र जोजन पर भानू लेल ल्योता ही मधुर फल जानू प्रभु मोद्र का मेली मुख माही जल दिलाग गए अज रज नाही दुरगम काज जगत के जेते सुगम अनूग्रह तुम्हरे तेते राम दुआरे तुम रखवारे फोत ना आज्या बिनु पैसारे सब सुख लहे तुम्हारी सरिना तुम रख्षक काहू को डरिना आपन तेज समहारू आपे तीनो लोक आँक ते कापे भूत पिसाच निकट नहीं आवे महाबीर जब नाम सुनाए ना से रोग हरे सब पीरा जपत निरंतर हनुमत बीरा संकट ते हनुमान छुडावे मन क्रम बचन ध्यान जो लाए सब पर राम तपस्वी राजा तिन के काज सकल तुम साजा और मनोरत जो कोई लावे सोई अमित जीवन फल पावे चारो जुग परताप तुम्हारा है परसीद जगत उजियारा साधु संत के तुम रखवारे असुर निकंद निराम दुलारे अश्ट सी दिनों निदी के दाता असबर दीन जाने की माता तुम्हरे पासा सदा रहो रभुपति के दासा तुम्हरे भजन राम दुलारे जिको पावे जनम जनम के दुख बिसरावे अंते काल रगुबर पुर जाई जहां जनम हरिभाति का है और देवता चीत न धरही हनुमत से इस रब सुख करही संकट कटे मिटे सब पीरा जो सुमिरे हनुमत बलबीरा जय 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 हनुमान गोसाई त्रिपा करहु गुरु देव किनाई जो सत बार पाठ कर कोई छूट ही बंदी महासुत होई जो यह पड़े हनुमान चली सा हो यसी दिसाखी गौरी सा तुलसी दास सदा हरिचेरा की जैनाथ हृदै महाडेरा की जैनाथ हृदै महाडेरा पवन तनया संकट हरन मंगल मूरती रूप राम लखन सीता सहित रिदै बस हो सुर भूप की बंदान सीता डास से बोड़े इस की जैनाथ हो शो थे नियादा की जैनाथ हो नादी इसके जैनाथ है अभूप बंदां की जैनाथ है टीकित रिदां की जैनाथ है ले लेग्र ok निलांजनं समाभासं रविपुत्रं यमाग्रजं छायामातंड संभूतं तम्नमामीशनेश्वरं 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 निलांजनं समाभासं रविपुत्रं यमाग्रजं छायामातंड संभूतं निलांजनं समाभासं रविपुत्रं यमाग्रजं छायामातंड संभूतं तम्नमामीशनेश्वरं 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 निलांजनं समाभासं रविपुत्रं यमाग्रजं छायामातंड संभूतं निलांजनं समाभासं रविपुत्रं यमाग्रजं छायामातंड संभूतं तम्नमामीशनेश्वरं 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 निलांजनं समाभासं रविपुत्रं यमाग्रजं छायामातंड संभूतं निलांजनं समाभासं रविपुत्रं यमाग्रजं छायामातंड संभूतं तम्नमामीशनेश्वरं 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 निलांजनं समाभासं रविपुत्रं यमाग्रजं छायामातंड संभूतं निलांजनं समाभासं रविपुत्रं यमाग्रजं छायामातंड संभूतं तम्नमामीशनेश्वरं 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 निलांजनं समाभासं रविपुत्रं यमाग्रजं छायामातंड संभूतं निलांजनं समाभासं रविपुत्रं यमाग्रजं छायामातंड संभूतं तम्नमामीशनेश्वरं निलांजनं समाभासं रविपुत्रं यमाग्रजं छायामातंड संभूतं तम्नमामीशनेश्वरं निलांजनं समाभासं रविपुत्रं यमाग्रजं छायामातंड संभूतं तम्नमामीशनेश्वरं निलांजनं समाभासं रविपुत्रं यमाग्रजं छायामातंड संभूतं निलांजनं समाभासं रविपुत्रं यमाग्रजं छायामातंड संभूतं तम्नमामीशनेश्वरं निलांजनं समाभासं रविपुत्रं यमाग्रजं छायामातंड संभूतं तम्नमामीशनेश्वरं निलांजनं समाभासं रविपुत्रं यमाग्रजं छायामातंड संभूतं तम्नमामीशनेश्वरं साक्ष मिला कल युग में भी मिला दुखियन को आशीश्व साक्ष मिला कल युग में भी मिला दुखियन को आशीश्व रघुवर असवर दिन है अमर जीवन का पीश्व है हनुमत अमर जीवन का पीश्व काज किये रघुवर के तुम लाई संजीवन साथ हनुमत तेरी जय जय हुई बने दुखियन के नात है हनुमत बने दुखियन के नात अधभुत रूप सुहावना बलशाली है बुजंग कांध जनेवु हात गदा देह पे लाली रंग है हनुमत देह पे लाली रंग रघुवर के तुम दास हो भरत प्रिये जसभाई जहां कथा है ओत राम की करत सदा गवाई है हनुमत करत सदा गवाई बाल रूप में केडा भी अजब किये भैलीन धदक सुरज संग लीली गए अरज पे जीवन दीन है हनुमत अरज पे जीवन दीन केसरिनन्दन कहलाते संकट मूचन नाम रामदूत पच्मूख शोवित किशकिंधा है धाम है हनुमत किशकिंधा है धाम सुन्दर कांडि रामायन में अदुभूत वर नने रूपू सुन्दर कांडि रामायन में अदुभूत वर नने रूपू ध्वानर मुख बल शाले तुम्ध रामभात प्रामूख है हनुमत रामभात प्रामुखू जब जब पीड़ा पड़े भगतन की सनमुख आते हमेशी सब संतन के रखवाले हर लेते हो कलेशी है हनुमत हर लेते हो कलेशी अक्षै मार कुमार को लेल गए तुम प्राण। अक्षै मार कुमार को लेल गए तुम प्राण। अच अच जान के रामभात की भिविशन देते सम्मार। है हनुमत भिविशन देते सम्मार। जिस पे किरपा हो राम की उस पे लगे ना जोग। जिस पे किरपा हो हनुमत की धर ना कोई रोग। मंगलवार के व्रत से होते हैं पूरे काम। सो पूजन के एक बरावर हनुमत संग राम का नाम। सुरसा लंकिने दूर मुख भी समल न पाए में। मुख में समा कर निकल गए तरमस तक में छेड हैं हनुमत करमस तक में छेड। लंका सोन की जल गई जहरावन कर वास। लंका सोन की जल गई जहरावन कर वास। लाक सचित हनुमत समझाए राम है सब के नात। रावन अच्छ रज जान कर सोच मा था पीट। बज रंगी बस राम रटे राम नाम है मीट। मुख से एक ही बात की चर्च करे हर बार। हनुमत संग जो राम कहे उसका हो बेडा पार। लांग गए सो जोजन की समुंद्र की खाई खार। लांग गए सो जोजन की समुंद्र की खाई खार। काज की ए रगुवीर की होने लगी जैकार। है हनुमत होने लगी जैकार। चिंतित मन अचेत सी माता सियासन मूख देमुत्रिका कर जोर के बन गए राम के दूद्ध। है हनुमत बन गए राम के दूद। खोजत राम सियाको है बिच माला निशकाम। खोजत राम सियाको है बिच माला निशकाम। वो बस तो किस काम की जिसमें नहीं हो राम। है हनुमत जिसमें नहीं हो राम। देख हिराम अशर जिसे दिन आशिस है खास। देख हिराम अशर जिसे दिन आशिस है खास। जब तक है ये स्रिष्ट जिवित यूगो यूगो तुम दास। है हनुमत यूगो यूगो तुम दास। राम नाम की लूट है संग में हनुमत जूट। अंत समय यही काम आएंगे सब जाएंगे रूट। है हनुमत सब जाएंगे रूट। तुम सा संत न कोई है नायोगी है महान। सब कुछ जग में पाजाएंगे वो जपे जो तेरा नाम है हनुमत जपे जो तेरा नाम। जैसे राम के काज सवारे बन के राम के दूद। वैसे ही मेरे काज सवारो है अंजन के पूद। है हनुमत है अंजन के पूद। शर्णा गत बन आप के मैं आया तेरे द्वार जैसे दुखियन की पार लगाए मेरा भी करना उधार है हनुमत मेरा भी करना उधार वेद पुराण ना जानु में ना जानु कोई काम मैं मूरक बस इतना जानु बस हनुमत तेरा ना है हनुमत बस हनुमत तेरा ना लाल देही लाली लसे अरुधर लाली लंगूर दर्शन तेरा चाहूं मैं घर मेरे आना जरूर है हनुमत घर मेरे आना जरूर सुना है तुम तो क्रिपालो हो तुम ही कहला तेरा मेश्ट सुना है तुम तो क्रिपालो तुम ही कहला तेरा मेश्ट राम दुलारे राम सखाजस तुम दाने हो स्रेश्ट है हनुमत तुम दानी हो स्रेश्ट निस दिन जो हनुमान जपे प्राता कर उपवास दुख ना पाप गेर कभी हो कस्टो का नास है हनुमत हो कस्टो का नास कलम उठा कर जोडिके शिवहरी करे गुणगान विर्बज रंगी हनुमत के है करपा के निधान है हनुमत है करपा के निधान जैगनेश गिरजा सुबन मंगल करण करपाल दीनन के दुख दूर करी के जैनाथ निहान जयती जयती शनी देब दयाला गरत सदा भातन प्रति पाला चारी भुजा तनों शाम विराजे माथे रतन मोपोट छबी छाजे परम विशाल मनों हर खाला तेरी ड्रिस्टी भिकुटी विक्राला कुंडल शवण चमाचम चमके भियमाल मोतन मनी दमके करमें गदात्र शोल को ठारा पलबिच तरे अरिभी संहारा पिंगल क्रेश्न चाया लंदन यमकोनस्थ राद्र दुख मंजन सारे मंद शनी दस नामा घानु पुत्र पुजही सब कामा जापर प्रभु प्रसन हम जाही रंक हु राब करेश्न माही पर्वत हु त्रण हु इनिहारत त्रण हु को पर्वत करीडारत राज मिलत बन रामही दीन्यों कैती हु कीमती हरिन्यों बन हु में म्रिग कपट दिखाई मा तु जान की गई चुराई लग नहीं शकते वे कल करेडारा मचिगा दल में हाहा कारा रावण की गति मति पोराई राम चंद्र सो बैर बढ़ाई दियों केट करे कंचन लंका बज बज रंग बीर की डंका निप वित्रम पर तो ही पगुधारा चित्र मयूर निंग लेगे हारा हार नौल खाला क्यों चोरी हाथ पर डरवाय तोरी भारी दशाने क्रिष्ट देखायों तेली ही घर को रोचलवायों बिनय राग देपक महतीन्यों तब प्रसन्न प्रभुह वे सुखनेयों हरे श्चंद्रन कुनार बेपानी पाप हुँ भरे डूम घर पानी तैसे नल पर दशा से रानी भूजी मेन तोद गई पानी श्रीशंकर ही गयों जब जाई पारवती को सती कराई तनिक विलोकत ही करी रीसा नभूड गयों गौरे सुथ सीसा पांडव पर भै दशा तो भारे गचें द्रोगने होते उधारे कोरव के भी गती मती मार्यों योध महा भारत करडार्यों रव कह मुख महधर तत काला लेकर कोदी पर्यों पाताला शीश देव लखी बिन की लाई रव को मुख ते दियों छुडाई गौहन प्रभु के साथ सजाना जग देंग जगर दभ मिद स्वाना जम्बुक सिंह आदी लख धारी सोपल जोत शकहत पुकारी गजवान लक्षमी देह आवे हैती सुख संपती उपचावे गरदभ हाने करे बहु काजा सिंह सिंह कर राज समाजा जम्बुक बोधी नश्ट कर डारे नगदे कश्ट प्राण संहारे जब आवही प्रभु स्वान सवारे चोरी आदि होए डरभारे पैसे ही चारे चरण यह नामा स्वर्ण लोह चांदी अरुतामा लोह चरण पर जब प्रभु आवे धन जन संपती नश्ट करावे समताताम्र रजत शुबकारी स्वर्ण सर्व सुख मंदल पारी जो यह शनी चरित्र नित गावे कब हो न दशाने क्रेष्ट सतावे अदभुत नाथ दिखावे लीला करशत्रों के नशिबली हेला जो पंडित सोयोग्य बुलवाई विधिवत शनी गह शांती कराई पीपल चल शनी दिवस चड़ावत दीपदान दै बहु सुख पावत कहत राम सुन्दर प्रभुदासा शनी सुमिरत सुख होत प्रकाशा पाठ शनिश्चर देव को की हो भगत तयार करत पाठ जाने इस देन हो भग सागर पार ओ जैशनी लेव हरे रभु जैशनी लेव हरे सकल वेश्व के संकट छन में दोर करे ओ जैशनी लेव हरे सदर मेश्व के संकट शन में दोर करे ओ जैशनी लेव हरे तुम करुणा मैं स्वामी वेश्व दित देवा वेश्व दित देवा भक्त हितों के रचक अनक पाए सिवा ओ जैशनी लेव हरे शनी है काल मिटा सब के सुख राशी दुख दारे द्रव नाशक चूत परे द्रव नाशक तुम चम दिश वासे ओ जैशनी देव हरे दीन बंधु अति द्रवित सब के प्राण पती प्रभु सद मार दिखाओ करो दोर कुमती ओम जैशनी देव हरे तुम सरवत्र विराजे तुम अंतर यामी महाकाल भय हरे तुम सब के स्वामी ओम जैशनी देव हरे मात पिता बंधु तुम सब कुछ हो मेरे पूल ग्रिपाबर साओ गौर पड़ा तेरे ओम जैशनी देव हरे हो एका ग्रिचत प्रभू तया द्रेश्टी कीजे परमभक्ति के पापारे संकट हर लीजे ओम जैशनी देव हरे हाई मनूरत सुबल हतों की नया पार करो चरण पराद भू तेरे सर पे हाथ धरो ओम जैशनी देव हरे श्रीशनी देव क्रिपाकारी दूर अख्यान करो स्वामे दूर अख्यान करो बजरंद चिंता हारे घर्तो पिठे पाकरो ओम जैशनी देव हरे ओम हन हनो तेव रमो नमा प्रेम से बोले भग्तो जै हनुमान जै जै श्रीवाम भग्तो हनुमान जी को भगवान शिर्फ के ग्यारवे रूद्र अब्तार के रूप में बाना जाता है और उने शक्ति यान, वीर्ता, बुधी मता, निस्वाट सेवा के प्रतीक के रुब में पूजा जाता है इन्हें जीवन भर ब्रह्मचर्य का पालन करने वाला एक अमर माना जाता है जो सभी प्रकार के नकरात्म प्रभावों या प्रलोभनों को रोकने की शक्ति रखता है इन्होंने अपना जीवन भगवान राम और सीता को समर्पित कर दिया इन्होंने बिना किसी उत्तेश के कभी भी अपनी ताकत या वीता नहीं दिखाए इस प्रकार के पूर्णियों को प्राप्त करने के लिए हनुमान की पूजा करनी चाहें। भक्तो इंद्र के वज्र से हनुमान जी की थुटी यानि संस्क्रत में हनु तूट गई थी। इसलिए उनको हनुमान का नाम दिया गया। इसके अलावा ये अनेक नामों से प्रसिब हैं। जैसे बजरंग बली, मारुती, अंजनी सुथ, पवन पुत्र, संकट मोचन, केसरी नंदन, महावीर, कपीश, शंकर सुवन, आदिया। त्रेता योग में, रामायन के समय, भगवान श्री राम की सहायता, राक्षसों का वद, तथा अपने भगतों के संकट हरने पर, उनको इन नामों से पुकारा गया। प्रेम से बोलिए भगतों, पवन सुथ हनुमान के जैन। संकट मुझन है हनुमान, करते भगतों का कल्यान, जो भी प्रभूशे राम को भ्याते, उनको सदा बजरं रहभाते। शनी मंगल है इन कावार, कश्टों से करते हैं उथार, हूत पिसाजन कट नहीं आते, जो महलेल कधाने लगाते। हनुमत है अंजना के लाई, हनुमत से डरते है काई, एक हाथ में गदा विराजे, कांगे मुंग जने उसाजे, लाल रंग महावीर को भाई, रहते सदा है धुनी रमाई, राम नाम इनको है प्यारा, दुष्टों को हनुमत में सुहारा। भक्तों, महावीर हनुमान प्रपु, श्री राम के अनन्य भक्ते है, हनुमान जी ने वानर जाती में जन लिया। उनकी माता का नाम अंजना और उनकी पिता वानर राज केश्री है। इसी कारण इन्हें आंजने और केश्री नंदन आदी नामों से पुकारा जाता है। वही दूसरी मानता के अनुसार हनुमान जी को पवन पुत्र भी कहते हैं। हनुमान जी के जन्म के पीछे पवन देव का भी योगदान था। एक पार अयोध्या के राजा दशर अपनी पत्नियों के साथ पुत्रेश्टी हवन कर रहे थे। यह हवन पुत्र प्राप्ती के लिए किया जा रहा था हवन समापती के बाद गुरुदेव ने प्रशाद की खीर तीनों राणियों में थोरी थोरी बांटती पवन देव में खीर का एक भाग वायो द्वारा विस्थापित कर दिया जिसे एक कववा अपने साथ उस जगा ले गया जहां अंजनी मा तपस्या कर रही थी यह सब भगवान शिव और वायो देव के इच्छा अनुसार हो रहा था तपस्या करती अंजना के हाथ में जब खीर आई तो उन्होंने उसे शिव जी का प्रशाद समझ कर ड्रहन कर लिया इसी प्रशाद के वज़े से हनुमान का जन हुआ प्रेम से बोले भगत पवन्सुत हनुमान की जय हनुमान है भगत राम के सब भगतों के हैं सर्तार पंजना जी है जिनके माता पिता है के शरिवान अर्रार पुत्र प्राक्ति को राजा दशरत कर रहे थे पुत्र इस्ठी हवन दशाद रूप में मिला जोगे बह गए उसका असका एक कागा ने खीर उठाया जा बैठा है दूर जगह पर तप कर रहे थे माता अंजना पुत रहे तुझा ही थवर कागा ने फिर उनके हाथ में खीर का वह अंश गिराया प्रशाद समझ खाया माता ने पुत्र रूप में हमत पाया भक्तो आये सुनते हैं हनुमान जी को प्रसंद करने का सबसे पावन मंगलवार व्रत कथा एक समय की बात है एक ब्रामहन दमपत्ती की कोई संतान नहीं थी जिस कारण वह बेहत दुखी थे एक समय ब्रामहन वन में हनुमान जी की पूजा के लिए गया वहां उसने पूजा के सांथ महावीर जी से एक पुत्र की कामना की घर पर उसकी स्त्री भी पुत्र की प्राप्ती के लिए मंगलवार का व्रत करती थी वह मंगलवार के दिन व्रत के अंत में हनुमान जी को भोग लगा कर ही भोजन करती थी एक बार व्रत के दिन ब्राम्हनी ना भोजन बना पाए और ना ही हनुमान जी को भोग लगा सकी उसने प्रण किया कि वह अगले मंगलवार को हनुमान जी को भोग लगा कर ही बोजन करें वह भोगी प्यासे छह दिन तक पड़ी रही मंगलवार के दिन वह बेहोश हो गए हनुमान जी उसकी नश्ठा और लगन को देखकर पसंद हुए उन्होंने आशिर्वास्वरू ब्रामणी को एक पुत्र दिया और कहा कि यह तुम्हारी बहुत सेवा करेगा प्रेम से बोलिये भक्तु पवन सुधन मान की जय आओ सुनाए हनुमत व्रत कथा श्रवन पर करते ख्रिपा हनुमार मंगलवार के पावन कथा से मिलता यस्वै भो संभारू एक थे ब्रामण तंपति जिन का नहीं था कोई भी संतार तब ब्रामण ने वन में जाकर किया है हनुमत का गुड़दार उसके पत्नी भी धरते थे हनुमान का सदा ही ध्यार अपने भक्तों का कष्ट देखकर महावीर ने दिया वर्दा सशरेर बालक प्रकट हुआ है कहा हनुन ये पत्र तुम्हारा करेगा तेरे निस दिल सेवा होगा यह तुम सब का दुनारा भक्तों बालक को पाकर ब्रामण ने अती प्रसन्य हुई उसने बालक का नाम मंगल रखा कुछ समय उपरांग जब ब्रामण घर आया तो बालक को देख पूझा कि यह कौन है पत्नी बोली कि मंगलवार ब्रत से प्रसन्न होकर हनुमान जी ने उसे यह बालक दिया है ब्रामण को अपने पत्नी की बात पर विश्वाश नहीं हुआ एक दिन मौका देख ब्रामण ने बालक को पूझे में गिरा गिया घर पर लोटने पर ब्रामणी ने पूझा कि मंगल कहा है तभी पीछे से मंगल मुस्कुरा कर आ गया उसे वापस देखकर ब्रामण आश्चर चकित रह गया रात को हनुमान जी ने उसे सपने में दर्शन दिये और बताया कि यह बुत्र उसे उन्हों ने ही लिया है ब्रामण सत्य जानवर बहुत खुश हुआ इसके बाद ब्रामण दंपती प्रत्येक मंगलवार को व्रत रखने लगे जो मनुष्य मंगलवार व्रत कथा को बढ़ता या सुनता है और नियम से व्रत रखता है उसे हनुमान जी की क्रपा से सब कष्ट दूर बोकर सर्व सुख प्राप्थ होता है और हनुमान जी की दया के पात्र बनते हैं प्रेम से बोलिये भगतों पवनसुत हनुमान की जयर। हुई ब्राम्हनी अतीप्रसर नाम रखा है उसका मंगर वन से लोटे जब ब्राम्हन दे देख के बालक हुए है बिहर। पुझा पत्री से कौन है बालक जो रहता है अपने हिंगये। ब्राम्हनी ने कहा प्रभुख्रपा है हनुमान की दिया यहाँ है। हुआ विश्वाशना ब्राम्हन देव को बालक कुपुआ में फेक दिया है। रामणी ने पुझा कहा है मंगल रामणी में जलंदाज किया है तभी मंगल पीछे से आया माता को दिख वो मुसकाया रामण को विशवाश हुआना प्रभू की है ये कैसी माया तब एक बार हनुमान जी को सुलाकर माता अंजनी ग्रह कारे में व्यस्थ हो गई तभी हनुमान जी के निल खुल गई तथा भूग से व्याकुल हो सूरी को मिठा पल सबचकर उन्होंने उसे अपने मुख में भड़ लिया उस समय ग्रहन चल रहा था सूरी के यह गती भाबते हुए राहू ने देवराज इंद्र के पास जाकर उन्ही सारा वृत्तांत सुनाया तब देवराज इंद्र ने देखा कि छोटी से हनुमान सूरी को अपने मुख में रहतर खेल रहे हैं और सारा जगत त्राहिमाम त्राहिमाम कर रहा है उसी समय हनुमान जी की ब्रिष्टी इंद्र की ओर गई और उसे भी पल समझ कर खाने लगे इंद्र ने हनुमान जी को अपनी ओर आता देख कर उन पर वज्र से प्रहार किया बज्र की प्रहार से सूर्य हनुमान जी के मुख से आजाद हो गये और हनुमान जी मुझित होकर केर पड़े तभी वायो देव ने वायो की गती रोगती जिस कारण सारे जगत में वायो संचार बंध हो गया और सभी जी मृत्यों को प्राप्थ होने लगे देवराज इंद्रिस समे सभी देवताता ब्रम्हा जी के पास गए ततपस चार ब्रम्हा सहित सभी देवताओं ने वायो देव के पास जाकर उनसे विंती की की वायो का संचार प्रारम करे तथा सभी हनुमान जी को बल, बुध्धी और चिरन जिवी होने का आशिरवात प्रदान करें हनुमान जी की मूच्छा समाप्थ हुई और श्रिष्टी में नव संचार होने से मानव सहित सभी जीवों की रक्षा हुई प्रेम से बोलिये भक्तों पवन सुथ हनुमान की जै एक बार की बात है भक्तों अंजना गई हनु को सुला कर भूख से नेन्द खुली हनुमत की सुले खुलिया है मूह में भए चारो और अंधकार है छाया राहु के तो कुछ समझ ना पाया ब्रहन काल में यह हुआ क्या इंग्रन देव को सब बात बताया इंग्रन किया है बज्ज प्रहार हनुमत मुछित गिरे धरापर पवन ने रोका वायु संचार सारी प्राणी कर रहे थे धर्थर सभी देवता पास है आए हनुमान को कैसे जगाए तब ब्रहम्हा ने देया है जीवन हनुमान उठ्यकय मुस्ताय भक्तों मर्यादपुशोत्तम श्री राम के सत्वोत्तम सेवक सखा और भक्त श्री हनुमान सत्गुणों के भंडार है श्री हनुमान के परम पराक्रमी सेवा मूर्टी स्वरूप से तो सभी परिचित है लेकिन वह ज्यान्यों में भी अग्रगर्ण्य है वह अतुलित बलके स्वामी है उनके अंग बज्र के समान कठोर एवं शक्तिशाली है उन्हें बज्रांग नाम दिया गया जो आम बोचाल में बज्रंग बन गया बज्रंग बली केवल गदाधारी महाबली ही नहीं बलकी विलक्षन और बहु आयामी मानसिक और प्रखर बौथिक गुणों के अध्वु धनी है हनुमान जी राम सेवा अथार सात्विक सेवा के शिखर पुरुष ही नहीं थे बलकि अनन्त आया में व्यक्तित्व विकास का महा आगाश है विवेग, ज्यान, बल, पराक्रव, सैयम, सेवा, समर्पर्ण, नेत्रित्व, संपन्नता आदी विलक्षन गुनों के धनी होने के पावजूत, उमें रती भर अहंकार नहीं था हनुमान जी समाजिक, समन्वय और विकास के अगर्दूत है वह योधा के रूप में पवन गती के स्वामी है सबसे बड़े है सेवक हनुमत कोई ना उनसा राम का दार सदुगुण का भंडार महावे सर्वग्यान है जिनके पास अगर पाना है राम शरण को भज हनुमान तुम निस दे करेंगे ग्रिपा बज रंग बलेजे मन निर्मल ना होगा मले हनुमत पवन गती के स्वामी दया करते हैं अंतर यामी अपने भक्तों पर होते सहाई दिपास खाल भी कटनाई होम हन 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 हनुमत नमह यह हनुमान का मूल है मन्तर होती उन पे विशेश के पाँ जो रख दे हन रख चायं के भक्तों मानता है कि पवन पुत्र हनुमान जी का जन मंगलवार के दिन हुआ था जिस कारण मंगलवार के दिन उनकी विशेश पूजा अर्जना करने का विधान है मंगलवार के दिन हनुमान चालिसा का पार्ट करना लाबकारी होता है मंगलवार के दिन हनुमान जी की मूर्ती पर चमेली का तेल और सिंदूर चड़ाएं इस दिन तामसिक भोजन और शराब का सेवन बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए मंगलवार के दिन भगवान राम के नाम का जाप करे इससे आपको हनुमान जी का अश्रवार प्राप्थ होगा हनुमान जी की पूजा में तुलसी के पत्तों का प्रयोग शुब माना जाता है हनुमान जी को लड़ू बहुत पसंद है इसलिए उन्हें लड़ू का भोग अवश्य लगा है पूजा का समापन हनुमान जी की आर्थी के साथ करे अंत में हनुमान जी से प्रात्ना करे प्रेम से बोली भक्तों जै हनुमान जै जै श्री राम